हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो इस वीडियो में इस वाली गाड़ी को कवर करने वाले हैं Hyundai Exter, मात्र छः लाख पैंतीस हज़ार रुपये की एसयूवी Hyundai Exter जो अपने सामने देख रहे हैं आप। पूरी वीडियो डिटेल रिव्यू दूंगा मैं आपको। जो स्क्रीन पर आप अपने देख रहे हो तो ये है इसका E X optional base variant. Okay, इससे नीचे एक ऑप्शनल और एक ऑप्शन और आता है इस गाड़ी का, एक मॉडल और आता है तीस हज़ार रुपये कम देके, बट उसमें ब्रेकिंग सेफ्टी फीचर्स ना काफ़ी कम मिलते हैं। भाई अब थोड़ा सा हम प्रोफाइल की बात कर लेते हैं फ्रंट से। तो भाई फ्रंट से आप देखेंगे तो इस तरीके की कुछ आपको ये देखने के लिए मिल जाती है। सामने ही आपको बड़ा Hyundai का लोगो मिल जाएगा और यहाँ पे बोल्ड लेटर में Exter का लिखा हुआ यहाँ पे डिज़ाइन ये मिल जाएगा आपको देखने में। और भाई सबसे मस्त बात ये वाली देखो आप, यहाँ पे आपको डीआरएल दिख रही होगी, बट एच टाइप का कुछ यहाँ पे इन्होंने बना के दे दिया है। और अंदर अपना मिलता है इंडिकेटर, दूर से देखने में आपको ये डीआरएल लगेगी, नाइट में शायद शाइन भी करेगी। और अंदर इंडिकेटर है, यहाँ पे आपको हेडलैम्प मिल जाता है, ये अपना बराबर में पायलट लैम्प पायलट बल्ब मिल जाएगा। और यहाँ ये देखिए स्क्रू से थोड़ा सा कस के ना इस तरीके की ये ट्रे टाइप की यहाँ पे ये लगाई हुई है। तो ये आगे का फ्रंट का प्रो। तो भाई इस गाड़ी को हम थोड़ा साइड से, साइड की प्रोफाइल देखेंगे, साइड से देखेंगे गाड़ी कैसे दिखती है। तो भाई सबसे पहले हम इसकी लेंथ के बारे में बात करेंगे। लेंथ देखिए गाड़ी की अड़तीस सौ पंद्रह एम एम की इसमें आपको लेंथ मिल जाती है, अड़तीस सौ पंद्रह। ग्राउंड क्लियरेंस मैं आपको बता रहा हूँ एक सौ पचासी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने के लिए मिल जाता है। छः लाख पैंतीस हज़ार रुपये की गाड़ी है यार। तो भाई इसके अंदर टायर वगैरह देखिए, थोड़ा सा व्हील बेस आपको छोटा ही लग रहा होगा, मगर आप इसमें अलॉय वगैरह लगा लेंगे ना थोड़ा सा बाहर से, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है वाली गाड़ी। टायर साइज़ की बात करें तो भाई इसमें आपको एक सौ पैंसठ सत्तर आर चौदह का चौदह इंच का टायर मिल जाएगा। डिस्क ब्रेक आपको फ्रंट में मिलेंगे, ऊपर इंडिकेटर मिलेगा फ्रंट। ओ आर बी एम इसके पूरे के पूरे ब्लैक है, आपको हाथ से ही एडजस्ट कर। फ्यूल कैपेसिटी इसके अंदर गाड़ी के आपको फ्यूल कैपेसिटी आपको सैंतीस लीटर का फ्यूल कैपेसिटी मिल जाती है।
तो भाई थोड़ा सा हम चल लेते हैं पीछे की तरफ, पीछे की प्रोफाइल के बारे में बात कर लेते हैं। तो भाई पीछे से इस तरीके का माहौल है गाड़ी का। पीछे से ये चीज़ बहुत बढ़िया है भाई, ग्लोसी ब्लैक कलर में अभी भी बहुत बढ़िया ये मस्त सा दे रखा है। और भाई यहाँ पर टेल लैम्प्स की बात करें तो ये एच प्लस करके जो डिज़ाइन बन रहा है ये रात में बड़ा चमकता होगा, है पूरा हेलोजन का सेटअप। अंदर आपको स्टॉल लैम्प बल्ब मिल जाएगा और भाई नीचे इंडिकेटर, ठीक है। एक दो सेंसर आपको रिवर्स सेंसर मिल जाएंगे, बट इसके अंदर कोई कैमरा वैमरा तो नहीं मिल पाएगा, कैमरा है ही नहीं इस गाड़ी के अंदर, कैमरा नहीं मिलता है, म्यूजिक सिस्टम नहीं है। तो इस तरीके का है भाई। मगर आगे की तरह पीछे भी यहाँ पे आपको ये सिल्वर कलर की ये, ये ट्रे मिल जाएगी इस तरीके के स्क्रू के साथ। फॉग लैम्प, फॉग लैम्प इसमें है नहीं, भाई डिफॉगर नहीं है, हाई स्टॉप लैम्प मिलेगा, एंटीना वरना इसमें एंटीना भी नहीं है। तो भाई इस तरीके का पीछे से पूरा का पूरा कंप्लीट व्यू हमारा बैक प्रोफाइल का इस तरीके का देखने के लिए हमें मिल जाता है। तो भाई कोई भी इस तरीके की बैजिंग नहीं है कि बेस मॉडल देखने में लगे। और बात रह गई भाई व्हील बेस की, व्हील बेस मैंने नहीं बताया। व्हील बेस आपको इसमें चौबीस सौ पचास एम एम का व्हील बेस मिल जाता है। चौदह इंच के टायर हैं गाड़ी के। अब चलते हैं भाई साहब थोड़ा सा अंदर का इंटीरियर दिखा देते हैं आपको। सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी की चाबी दिखाऊंगा। चाबी भाई ये देखिए बेस मॉडल है, बेस मॉडल में ये वाली फ्लिप की मिल जाती है। बेस मॉडल में बढ़िया फ्लिप की देखने के लिए मिल जाती है और बेस मॉडल नहीं मिलती।
अब बात करेंगे भाई हम अंदर से। अंदर से हमारी गाड़ी के बारे में पूरा ब्लैक आउट इंटीरियर, पूरा का पूरा ब्लैक किया हुआ है इंटीरियर। यहाँ पे पावर विंडो स्विचेस टू अवेलेबल हो जाते हैं, यहाँ पे बोतल होल्डर, और भाई यहाँ पे ये देखिए आई ओ आर बी एम को यहाँ पे से एडजस्ट कर सकते हैं, बोतल होल्डर नीचे मिल जाता है। तो पूरा इस तरीके का है, स्पीकर इसमें है नहीं, स्पीकर की ग्रिल दे रखी है गाड़ी के अंदर, ठीक है भाई। हमारी सीट्स फैब्रिक बहुत अच्छा है, फैब्रिक सीट्स मिल जाती है इसके अंदर। और भाई अंडर थाई सपोर्ट, ये चीज़ हमारी बहुत अच्छी मिल जाती है। हाइट एडजस्टमेंट, अरे वाह बढ़िया है, हाइट एडजस्टमेंट मिल जाती है इस बेस मॉडल के अंदर। तो ये सारी चीज़ें तो भाई बहुत ही बढ़िया है। गाड़ी के अंदर बैठ के इग्निशन ऑन करके दिखाते हैं। तो भाई क्लस्टर की बात कर लेते हैं। इस गाड़ी में क्लस्टर अपना बेस मॉडल होकर फुल्ली डिजिटल दे रखा है, फुल्ली डिजिटल सारी चीज़ें दिख जाएंगी आपको। और भाई थोड़ा स्टीयरिंग की बात कर रहे थे, स्टीयरिंग इस पर एडजस्टमेंट नहीं हो पाएगा, एडजस्टमेंट नहीं है स्टीयरिंग, बट जैसा भी है सुंदर टिकाऊ सब बढ़िया है, Hyundai की बैजिंग है सामने। और भाई इस तरीके का ब्लैक आउट पूरा का पूरा इंटीरियर के साथ ये बिल्कुल मैच कर रहा है। यहाँ थोड़े से कंट्रोल्स मिल रहे हैं, यहाँ पे आपको लाइट्स के कंट्रोल्स मिल जाएंगे सारे, यहाँ पे आप देख रहे हैं। और भाई यहाँ वाइपर के कंट्रोल्स बराबर में मिल जाएंगे। ये वाले बेस मॉडल है, ऑटोमेटिक नहीं है। ये वाला पूरा एरिया देखिए, ये पूरा का पूरा यहाँ पे इस तरीके का लगा रखा है। अगर यहाँ पे बड़ा सा एंड्रॉइड लगा लेंगे ना आप नौ इंच का करीब का, तो भाई बहुत ही ज़्यादा फुलफिल हो जाएगी ये जगह और बहुत ज़्यादा शानदार दिखेगा। ये हज़ार लाइट का हमारा स्विच है, एसी वेंट्स और यहाँ पे एसी के मैनुअल कंट्रोल्स दिए हुए हैं। और एक चीज़ भाई इनमें ये देखो, ये बड़ी शानदार सी यार, ये सही सी चीज़ दे रखी है, एकदम कोई भी चीज़ का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया हुआ है। ये चीज़ बहुत बढ़िया लगी मुझे इस गाड़ी में, ठीक है भाई। ये तो हो गई सारी चीज़ अंदर की। एक चीज़ और दिखाते हैं, थोड़ा सा स्पेस और 12 वोल्ट चार्जिंग का पॉइंट यहाँ पे दिया हुआ है, 12 वोल्ट का, ठीक है भाई। थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन, ये चीज़ आपको देखने के लिए यहाँ पे मिल जाती है। एडजस्टमेंट I R B M में कोई भी नहीं है, यहाँ पे कुछ भी नहीं मिलेगा। और भाई यहाँ पे देखे, यहाँ पे कार्ड होल्डर आपको मिल जाएंगे। तो इस तरीके का है कार्ड होल्डर। यहाँ पे ग्लोव बॉक्स का थोड़ा सा स्पेस मिल जाएगा देखने के लिए। तो ये हो गया पूरा का पूरा। चीज़ बतानी रह गई भाई, ये तीस हज़ार रुपये गाड़ी महंगी क्यों है। ये बटन देख रहे हैं आप, ये वाला, ये वाला भाई, इसमें आपको मतलब ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाएगा, traction control, A B S, E B D, hill over control, ये सारी चीज़ें सेफ्टी की इस गाड़ी में आपको सारी मिल जाती है, इसलिए तीस हज़ार रुपये गाड़ी ज़्यादा आपको बैठ जाती है। ये आपके बल्ब को, लाइट्स को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे भाई डेड पैडल भी मिल जाता है गाड़ी के अंदर, डेड पैडल यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और भाई यहाँ पे two cup holders, glass holder यहाँ पे रख सकते हैं, थोड़ा बहुत स्पेस। और भाई यहाँ पे भी थोड़ा स्पेस मिल जाएगा। आर्मरेस्ट इस गाड़ी में मिलता नहीं है। और भाई सारी चीज़ें तो मैं आपको बता ही रहा हूँ धीरे धीरे। और भाई एम I D में देखेंगे ना भाई, सारी चीज़ें यहाँ पे भी आपको गाड़ी की सारी मूवमेंट दिख जाती है। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन जैसा कि मैंने आपको बताया था। थोड़ा सा भाई करेंगे हम पीछे की बात, पीछे से गाड़ी कैसी है वो देख लेते हैं। तो भाई अब चलते हैं पीछे, थोड़ा पीछे से देखते हैं इस दरवाजे को खोल के अपना। तो भाई यहाँ देखिए पूरा ब्लैक इंटीरियर मैंने आपको दिखाया था। पावर विंडो स्विचेस अवेलेबल नहीं है पीछे, पीछे यहाँ थोड़ा हाथ से मेहनत करनी पड़ेगी, बेस मॉडल है इसलिए बोतल होल्डर में यहाँ पे मिल जाता है, बोतल आप रख सकते हैं। और भाई थोड़ा सीट्स के बारे में बात करेंगे, हाइट एडजस्टमेंट आप यहाँ सीट को कर सकते हैं, हाइट एडजस्टमेंट यहाँ पे मिल जाती है। और वरना भाई पूरा का पूरा फोल्ड करना चाहें स्पेस बनाने के लिए तो आप इसको फोल्ड कर सकते हैं। बट पीछे बहुत अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है। अंडर थाई सपोर्ट चेक करें तो भाई बहुत अच्छी है। पाँच फुट आठ इंच मेरी हाइट है। और यहाँ देखिए लेग रूम बहुत बढ़िया मिल जाता है। तो लेग रूम भी ठीक ठाक है, हर चीज़ गाड़ी में इतनी कोई माइनस वाली बात नहीं है भाई, सब चीज़ बढ़िया है, ठीक है भाई। और ऊपर यहाँ देखिए पहले तो, और ऊपर देख लेते हैं भाई, यहाँ पे रीडिंग लाइट आपको देखने के लिए मिल जाती है। अब करते हैं भाई थोड़ी बूट की बात। अब थोड़ा भाई पीछे चलते हैं, बूट के बारे में आप बात करेंगे, बूट दिखाऊंगा मैं आपको ओपन करके, बूट देखेंगे तो भाई आपकी सारी हसरतें पूरी हो जाएंगी बेस मॉडल में गाड़ी की, ठीक है भाई। गाड़ी का बूट देखो आप, 390 लीटर का बहुत बड़ा सा बूट स्पेस इस गाड़ी के अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है। स्पेस देख रहे हो आप, Hyundai Venue जो गाड़ी है उस गाड़ी का जो बूट स्पेस से भी कंपेयर करोगे ना उससे भी बहुत ज़्यादा बड़ा है। 390 प्लस ही बूट स्पेस होगा इसका, इतना 390 लीटर से भी ज़्यादा का बूट स्पेस गाड़ी में आपको मिल जाता है। पार्सल ट्रे आप इसमें नहीं रख सकते, उसकी जगह यहाँ पे नहीं दी हुई है, ठीक है भाई। इस और इसके नीचे देखेंगे अपना स्पेयरिंग व्हील यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है, वही 14 इंच का होगा ये भी, सत्तर पैंसठ आर चौदह। और अगर भाई साहब अगर और भी स्पेस बढ़ाना है तो इस सीट को आप फोल्ड कर सकते हो, स्पेस बढ़ जाएगा। और अब इसको हम करते हैं बंद। अब मैं आपको बोनट की तरफ लेके चलता हूँ, इंजन के बारे में थोड़ी सी बात हम कर लेते हैं। बोनट खोल लेते हैं हम पहले, बोनट खोल के देखते हैं यहाँ से, फिर इंजन के बारे में मैं आपको सारी चीज़ें बताऊँगा। बोनट खोलने के बाद देखते हैं भाई, तो ये हमारा यहाँ पे कापा सीरीज़ का 1.2 1200 लीटर का पेट्रोल इंजन यहाँ पे पावरफुल देखने के लिए मिल जाता है भाई। मतलब चीज़ बहुत बढ़िया है भाई साहब ये वाली। और एक चीज़ और बता देता हूँ मैं आपको, 82 bhp की पावर 114 एनएम का I think ये टॉर्क निकाल के आपको आसानी से इंजन दे देगा। बहुत ही पावरफुल इंजन है, ठीक ठाक है वैसे तो, इतने कोई, और भाई इतने कम प्राइस में बेस मॉडल गाड़ी ये वाली मिल रही है इतने सारे फीचर्स के साथ, तो भाई और क्या चाहिए। पावर ठीक ठाक है गाड़ी की। अब माइलेज की बात करेंगे हम थोड़ा सा, माइलेज किस तरीके का है, कितना माइलेज दे रही है गाड़ी और हैवी बोनट के साथ। और भाई ये चीज़ देख रहे हो आप, जो चीज़ मैंने आपको बताई थी ना साइड में जो लगी मैंने आपको दिखाई थी अभी जूम करके, तो भाई वो ये है जो मैंने आपको दिखाया था, तीस हज़ार रुपये कंपनी किस बात के फालतू ले रही है। Hill hold control, traction control, ABS, EBD, ये जो सब चीज़ें दे रही है कंपनी, तो उस चीज़ें को वहाँ पे इनबिल्ट किया हुआ है। तो भाई माइलेज की बात करें, 19 का ये माइलेज आपको कंपनी क्लेम करके दे रही है, 19 का निकाल के ये दे देगी, 19 मतलब पर किलोमीटर में 19 का एवरेज आपको निकाल के दे देगी। तो इस तरीके की भाई हमारी कुछ वीडियो थी Hyundai Exter के बारे में। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो please like share comment subscribe जरूर करना हमारे चैनल को। भाई पूरा वॉक अराउंड पूरा और रिव्यू मैंने आपको गाड़ी का बहुत अच्छे से दिया है, ठीक है भाई। चैनल पर अगर मेरे नए हो आप तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को, थोड़ा सा आगे बढ़ाना, और इस तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपके लिए और भी आगे ला।